अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel Rangarh family vlog and welcome back to another video. Hopefully आप लोग सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। आज का व्लॉग मैंने वहीं से स्टार्ट किया है जहाँ पे मैंने कल का व्लॉग ना एंड किया था। जितना काम मुझसे सुबह से अभी तक हो सका ना मैंने उतना काम किया। तकरीबन इस टाइम ना बारह बज रहे हैं, नहीं सॉरी एक बज रहा है, क्योंकि ना बच्चे भी आए हुए थे साथ में। बच्चों के ना आज संडे था लेकिन बच्चों को मैंने ऑफ़ दिया नहीं था, उनके ना पेपर्स थे तो टेस्टिंग के लिए मैंने उनके लिए उनको बुलाया हुआ था, तो वो अपना टेस्ट कर रहे थे, मैं अपना काम कर रही थी। फिर उसके बाद जब मुझे लगा कि अब मैं थकना स्टार्ट हो गई हूँ, अगर इससे मज़ीद ज़्यादा मैंने काम करना स्टार्ट किया तो मैं और ज़्यादा यानी कि मेरी हालत बुरी हो जानी और फिर घर में खाना वगैरह भी नहीं बनेगा। और अब तो ये भी ऑप्शन नहीं है कि मैं हस्बैंड को बोलूँ जी बाहर से ले आएँ, तो बनाना तो ख़ुद ही है। तो फिर मैंने ना उधर ही काम को वाइंड अप किया, ख़ुद को फ़्रेश किया और फिर किचन में आ गई, क्योंकि पेट पूजा भी बहुत ज़रूरी होता है। खाना खाए बगैर ना कोई इंसान चल सकता है और ना ही कोई बाकी का काम कर सकता है। फिर उसके बाद हमने नाश्ता भी नहीं किया था, सुबह जस्ट चाय पी थी और हस्बैंड ने यानी कि नाश्ता नहीं किया था। मैंने उनसे पूछा तो फिर मैं अपने कामों में लग गई थी। और ना आज का टॉपिक भी मेरा यही है कि बी काइंड योर सेल्फ, अपने ऊपर मेहरबानियाँ करें, अपनी ज़ात को प्रेफर करें, अपनी ज़ात को ना इम्पोर्टेंस दें, अपने आप को इम्पोर्टेंस दें। आज का ना मेरा टॉपिक भी यही है। आज की ना बात से, आज के काम से ये ना अचानक से बस मेरे जहन में आया और मैंने ना बात करना स्टार्ट कर दी। ख़ुद को ना छोटे छोटे टास्क दिया करें, ख़ुद को ना बहुत ज़्यादा ना थकाया ना करें। और ना अगर काम आप लोगों ने ना करना भी है रेगुलरली तो फिर उसमें ना थोड़ा सा आधे घंटे का, बीस मिनट का, पंद्रह मिनट का गैप लिया करें ताकि आप ना कुछ रिलैक्स हो जाएं, कुछ फ्रेश हो जाएं। और अगर आप लगातार लगे रहेंगे ना उसका फिर नेगेटिव इफ़ेक्ट ही आपकी लाइफ पे आता है, आपके माइंड पे आता है। और जब आप थकना स्टार्ट होते हैं ना और जब आप ना हद से ज़्यादा थक जाते हैं ना, उस टाइम ना ही आपसे कोई काम ठीक होता है और ना ही इंसान ना प्रॉपर कोई काम कर सकता है और चिड़चिड़ा अलहदा से हो जाता है, गुस्सा अलहदा से आता है और अलहदा से तबीयत भी ख़राब हो जाती है। मेरी ख़ुद की सेम सिचुएशन यही है। बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ ना तो फिर मुझसे कोई भी काम प्रॉपर तरीके से नहीं होता और फिर गुस्सा मुझे अलहदा से आता है, हाइपर हो जाती हूँ और उसके साथ साथ ना फिर मेरी अपनी भी तबीयत ख़राब होती है और चिड़चिड़ी हो जाती हूँ। सेम ऐसी ही कंडीशन होती है इंसान को ना कि अगर आप लोगों को कोई काम ना आज के दिन में ही कंप्लीट करना है तो ख़ुद को कम अज़ कम ना थोड़ा सा टाइम दे के फिर आप अपना काम ना वो कंप्लीट करें। अगर अपनी ज़ात के लिए करना है तो अपने ना टाइमिंग फ़िक्स कर लें। अगर टाइमिंग नहीं फ़िक्स कर सकते आप लोग ना तो अलार्म लगा लें। अगर अलार्म नहीं या फिर आपको ऐसा फ़ील होता है कि मैं अगर बस बैठ गई ना तो उसके बाद मुझसे काम होगा ही नहीं, तो ऐसा ना कभी करके देखिएगा कि आप ना लगातार जब काम करते हैं ना तो ऑटोमेटिक आपके ना अपनी तबीयत पे ना खुद ही अफेक्ट जो है ना वो आपको नज़र आना स्टार्ट हो जाएगा। और अगर आप ना थोड़े थोड़े गैप के साथ काम करते हैं, आप ख़ुद को फ्रेश भी फील करते हैं और ख़ुद को ना मज़ीद आपके अंदर एनर्जेटिक हो जाते हैं आप लोग। और इसके अलावा ना नए टास्क के लिए फिर आप अच्छे तरीके से तैयार भी हो जाते हैं। ये पर्सनल एक्सपीरियंस है। और रही बात ना दूसरों की, अगर आप दूसरों को खुश करने के लिए लगे रहे हैं बस गधे की तरह आप लोग ना बोझ लादा खुद के ऊपर और गधे की तरह सारा दिन लगे रहे लगे रहे, इससे ऑनेस्टली कोई खुश होने वाला नहीं है। अगर किसी ने आपसे खुश होना हुआ ना तो आप उसको एक गिलास पानी दोगे ना तो वो आपके एक गिलास पानी से खुश हो जाएगा। अगर आप चाय का एक कप भी बना के दोगे ना उससे खुश हो जाएगा। और अगर ये भी नहीं होता ना, जिसने खुश होना होता है ना वो आपको देख के आपकी स्माइल से ही खुश हो जाता है। और जिसको खुश नहीं होना होता ना तो उसके लिए आप गधा बनो, आप जानवर बनो, आप ना जो मर्ज़ी बने रहो, अपनी ज़ात को बिल्कुल माइनस कर दो, उस बंदे ने कभी खुश नहीं होता होना होता। ऑनेस्टली ऐसा है, लिटरली ऐसा ही है। और ना पर्सनल एक्सपीरियंस से आपसे बोल रही हूँ ना, तो अपनी ज़ात को प्रेफर करें। अपनी ज़ात को ना अगर आपने करना भी है ना तो थोड़े थोड़े गैप के साथ करें। जैसे अब मुझसे जहाँ तक हुआ मैंने वहाँ तक किया, उसके बाद मैंने एक मर, एक मरतबा ख़ुद को फ्रेश किया और फिर खाना वगैरह खाया, थोड़ी देर रेस्ट किया। रेस्ट करने के बाद तकरीबन ना एक बजे मैंने खाना बनाया था। खाना खाते और बनाते तकरीबन मुझे दो बज गए थे। खाना वगैरह खाया, लाइट चली गई और लाइट जाने के बाद तो रेस्ट होता ही नहीं है, आपको पता है। उसके बाद तीन बजे जैसे ही लाइट आई है फिर मैंने वीडियो को अपलोड किया, उसके ना डिस्क्रिप्शन लगाई और टैग्स आजकल मैं लगा ही नहीं रही। और उसके बाद ना फिर तकरीबन पाँच बजे के करीब ना असर की नमाज़ पढ़ने के बाद फिर मैं ना वॉशरूम में चली गई। वहाँ पे जाके फिर मैंने पर्दे धोए, हाथ से मैंने पर्दों को धोया ही नहीं था क्योंकि इनके रिंग्स ना मशीन में ख़राब ना हो जाते ना, तो फिर मैंने आज थोड़ी हिम्मत कर कुर के ना इसको ना हाथ से ही धो लिया। और फिर हस्बैंड उस टाइम मेरे पास ही बैठे रहे साथ में। फिर वाशरूम को भी मैंने अच्छे तरीके से मांझ मूंझ दिया, उसके ऊपर ना बहुत ज़्यादा स्टेन्स आए हुए थे। मैं इस वेट में थी कि कोई उसके ऊपर तजर्बा करूँ, लेकिन जब मैंने कल हाथ से ना पर्दे धोए हैं ना तो वो सर्फ वाला जो पानी था ना उसी को मैंने ना डाल के अच्छे तरीके से जब मैंने स्टील वाला वूल मारा है ना, वो अच्छा अलहदा से मैंने रखा हुआ है वूल ना बाल्टी धोने के लिए या फिर वॉशरूम वगैरह धोने के लिए, फिर उसी को मैंने जब रगड़ा तो वो बहुत अच्छे तरीके से साफ़ हो गया, वरना मैं तो किसी तजर्बे के इंतज़ार में ही रहती। फिर उसके बाद ना पर्दे वगैरह धो के वॉशरूम को मैंने साफ़ करके अच्छे तरीके से इतना कोई चमक गया था। फिर मैंने शावर लिया, शावर लेने के बाद फिर मैंने मगरिब की नमाज़ अदा की। मगरिब की नमाज़ अदा करने के बाद फिर दोबारा मैंने रोटियाँ बनाई। रोटियाँ बनाने के बाद फिर मैंने आधा घंटा रेस्ट करके फिर मैं आधा घंटा पौना घंटा तकरीबन मैं वॉक पे चली गई। आज थर्ड डे है मेरे ना इतना यानी कि एक तो मेरा वेट इंक्रीज़ हो रहा है, दूसरा फिर ना खाना खाने के बाद बैठ जाती हूँ ना तो फिर वो मुझे बहुत बहुत ज़्यादा तंग करता है। इतना मुझे बॉडी में कोई पेन रहता था, अब तकरीबन ना कोई होता या नहीं होता। आधा घंटा मैं बाहर निकल जाती हूँ, आधा घंटा पौना घंटा मस्ट है मैं वॉक करके आती हूँ। उससे सिर्फ तीन दिन में ही मुझे इतना फ़र्क हुआ है कि मुझे जो बॉडी में जगह जगह पेन हो रहा था वो नहीं है। हाँ अभी यानी कि बॉडी मेरी यूज़ टू नहीं हुई है वॉक के लिए ना, तो ये है कि टांगों में और पाँव में ज़रा सा दर्द होता है। जब मैं यूज़ टू हो जाऊँगी ना फिर उसके बाद शायद ये भी ना हो।
और इसके अलावा आप लोग सुनाएं आप लोगों की रूटीन कैसी है और आप लोगों के पास गर्मी कैसी है। मेरे पास तो कोई इंतहा की गर्मी है, तीन तीन चार चार बार भी चेंज करके ना इतनी कोई गंदी वाली स्वेटिंग होती है ना, दिल करता है बस बंदा वॉशरूम में रहे या फिर ना जो फ़ौरन से स्वेटिंग हो और फ़ौरन से कपड़े चेंज कर ले, ऐसा कोई गर्मी और इंतहा की गर्मी हुई हुई है, ना कोई बारिशें हो रही है और ना कुछ। और कल मैंने आप लोगों को बताया था ये मैंने पंखे दिखाना है, ये देखें जी ये पंखा मैंने ख़ुद ही बनाया हुआ है, सारा इसको डेकोरेट मैंने ख़ुद किया है। इवन के इसके ऊपर जो स्टिक है वो भी लगाई है, झालर बनाई है, कपड़ा लगाया है, साथ में स्ट्रॉस का जो मैंने यानी कि बनाते हैं फ्रेम वो मैंने ख़ुद ही बनाया है। कि सीखने के पर अगर इंसान आए ना तो बहुत कुछ सीख सकता है, अगर ना करना चाहे ना तो दुनिया का हर काम उसके लिए मुश्किल है। तो यही कोशिश करें कि ना काम भी करें ना तो इस तरीके से करें कि आपकी ज़ात पे उसके ना मनफी असरात ना हो, आपकी ज़ात पे ना नेगेटिव असरात ना हो। खैर फिर उसके बाद ना दिन मेरा एंड हो चुका था और ये नेक्स्ट डे था। सुबह नाश्ते में ना मैंने ये पड़े हुए थे आम मेरे पास और ये ख़राब हो रहे थे, मैंने कहा चलें दोबारा से ना अभी मंगवानी है मैंने फ्रूट्स वगैरह, इसको ही ख़त्म करते हैं वरना अगर हस्बैंड ने तो लेने नहीं होते। मैंने ज़बरदस्ती उनको काट के आज मैंने चाय बाद में बना के दी है और उसके बाद पहले उनको ना आम खिलाए और फिर उसके बाद फ़्रेश हुई, घर का काम वगैरह कर लिया था मैंने, झाड़ू वगैरह सारी लगा ली थी, लगा के फिर उसके बाद फ़्रेश हो के मैंने सब्ज़ी बनाई और सब्ज़ियाँ वगैरह बना के पर्दे वगैरह निकाले और मैंने कहा चलें इनको अंदर डाल लेती हूँ, अगर आज ही इनको सेट कर सकी तो मैं आज ही सेट कर दूँगी, अगर आज ही नहीं कर सकी तो फिर मैं इनको बाद में सेट कर दूँगी। और इसके अलावा मेरे दो पर्दे जो है ना वो थोड़े बड़े हैं और चार पर्दे जो है ना वो पर्दे मेरे छोटे हैं, क्योंकि जो मेरी विंडो वाली है ना स्टैंड लगा हुआ है पर्दों का वो थोड़ा सा ऊंचा है और जो ना पर्दों दरवाज़े वाले पर्दों का जो स्टैंड है ना वो थोड़ा सा नीचा है। तो फिर मुझे ना पैमाइश इनकी करनी पड़ती है कि ना मैं कहीं गलत ना लगा दूँ या फिर मैं कुछ कर ना लूँ, तो फिर पहले मैं इनकी पैमाइश वगैरह करके फिर उसके बाद इनको ना करती हूँ। मैंने कहा चलें आज मुझे टाइम मिलेगा तो मैं ये आज चादरें वगैरह बिछा के पर्दे वगैरह लगा दूँगी, अगर आज मुझे टाइम ना मिला या आज फिर मेरी हिम्मत ना हुई ना तो फिर मैं इसको कल कर लूँगी, क्योंकि किसी कंपटीशन में मैंने जाना नहीं है, ना किसी को मैंने खुश करना है, अपनी ज़ात के लिए अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए ये सब कुछ मैं कर रही हूँ। और ना इंसान की अपनी सेटिस्फेक्शन बहुत बहुत ज़रूरी होती है। फिर उसके बाद ना मैं पर्दों की पैमाइश वगैरह करना स्टार्ट हो गई। मैंने कहा कोई छोटा या बड़ा, फिर मुझे दोबारा ना निकालना ना पड़े और फिर चेयर के ऊपर से चढ़ के और उतर के फिर निकालना अजाब हो जाता है। तो फिर मैं इनकी पहले ही पैमाइश करके जो बड़े होते हैं ना उनको अलहदा निकाल लेती हूँ, बाकी जो जो चार है ना वो तो अगर ना एक दूसरे के साथ चेंज हो भी जाए ना तो उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो चारों एक जैसे हैं, बस सिर्फ विंडो के पर्दों का फ़र्क पड़ता है।
मैंने छोटा सा ही व्लॉग बनाया है। होपफुली आपको मेरा व्लॉग पसंद आया हो, होपफुली आप लोगों को उससे कुछ सीखने को मिला हो या आप लोगों को कुछ ना सीखने को मिला हो तो भी मुझे बता दीजिएगा। और अगर आप ना इसके साथ ही मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप पहले से सब्सक्राइबर हैं तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और बहुत प्यारे कमेंट्स करने का, सपोर्ट करने का बहुत शुक्रिया। और अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़।